Hello students, welcome to our YouTube channel. आज के वीडियो में हम प्रिवेंशन ऑफ एचआईवी के ऊपर Health Education डिस्कस करने वाले हैं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड बटन पर क्लिक कर लीजिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जब Health Education हम लिखते हैं तो उसमें general objective and specific objective जो है इस तरीके से लिखे जाते हैं। जनरल ऑब्जेक्टिव्स में जो भी आप टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो सारे टॉपिक्स आ जाएंगे। Introduction, definition, aetiology, clinical features, diagnostic evaluation, management. Specific objectives में जो हैं सारे स्पेसिफिक पॉइंट्स आ जाएंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं क्या क्या टॉपिक्स, यहाँ इसमें भी यही रहेगा कि आपने कौन कौन से टॉपिक डिस्कस करने हैं, सारे टॉपिक्स जो हैं स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स में आप लिखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ये पोर्शन रहेगा इसमें आपको सारी चीज़ें मेंशन करनी रहेंगी, जैसे कौन से इंस्टीट्यूशन में आप Health Education दे रहे हैं, कौन सा कोर्स है, सब्जेक्ट क्या है, यूनिट कौन सी है, टॉपिक कौन सा है, किस टॉपिक पर Health Education दे रहे हैं, नंबर ऑफ लर्नर कितने हैं, डेट, टाइम, ड्यूरेशन, वेन्यू जो है वेन्यू में किस जगह पर आप दे रहे हैं वो आ जाएगा, और नेम ऑफ the institution में आपके इंस्टीट्यूशन का क्या नाम नेम है वो लिखना रहता है। फिर उसके बाद method of teaching, A V aids, student teacher कौन जो है एक्सप्लेन कर रहा है, नेम ऑफ the evaluator कौन इवेल्युएट कर रहा है, तो इस तरीके से ये पॉइंट्स जो है इन्हें मेंशन करना रहता है। उसके बाद आपको जो है इस तरीके से लेसन प्लान फॉर्मेट में Health Education लिखना रहता है, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं इंट्रोडक्शन लिखेंगे आप। इंट्रोडक्शन में जो भी इंट्रोडक्शन है, जैसे अगर आप Prevention On HIV के ऊपर Health Education दे रहे हैं तो इंट्रोडक्शन में जो है एचआईवी से रिलेटेड पूरा जो भी डिटेल है इंट्रोडक्शन वो लिखेंगे आप। डेफिनेशन में जो है पूरी डेफिनेशन लिखेंगे। यहाँ पर जो पॉइंट्स दिए गए हैं सीरियल नंबर में आपको सीरियल नंबर डालना है। टाइम जो है कितने टाइम तक आपने जो है इंट्रोडक्शन दिया है तो वो यहाँ पर टाइम मेंशन करेंगे। एक्टिविटी में आ जाएगा कौन सी मेथड से आपने जो है लोगों को Health Education दिया है या किस वे में दिया है, एवी एड्स कौन से यूज़ किए हैं और इवैल्यूएशन इवैल्यूएशन जो है फिर जो है हमारा Health Education देने के बाद हम इवैल्यूएशन करेंगे कुछ। तो इसी टाइप से जो है यहाँ पर हम डेफिनेशन लिख लेंगे। फिर उसके बाद डेफिनेशन के बाद एटियोलॉजी हो जाएगी। एटियोलॉजी में क्या कारण है, किन कारणों से जो है एचआईवी स्प्रेड होता है, वो सारी चीज़ें आ जाएंगी। Then उसके बाद फिर यहाँ पर आप साइन एंड सिम्टम्स देख सकते हैं, क्या क्या साइन एंड सिम्टम्स जो हैं प्रेजेंट रहते हैं पेशेंट्स में, तो सारे सिम्टम्स आप इस तरीके से लिख देंगे।
फिर फिर डायग्नोस्टिक एवेल्यूएशन में हम टेस्ट लिखेंगे कि कौन कौन से टेस्ट जो है परफॉर्म किए जा सकते हैं एच आई वी को आइडेंटिफाई करने के लिए। मैनेजमेंट में जो है हम मैनेजमेंट में देखेंगे कौन कौन सी मेडिकेशंस हैं जो एच आई वी वाले पेशेंट को प्रोवाइड की जाती हैं। तो मैनेजमेंट में सारा जो भी मेडिकेशन है, मेडि जो भी मेडिसिन हम दे सकते हैं वो सारी मेडिसिन्स के नाम आ जाएंगे। डाइट मैनेजमेंट में जो है डाइट आ जाएगी कि कौन कौन सी डाइट हम पेशेंट को दे सकते हैं यदि पेशेंट एच आई वी से सफ़र कर रहा है तो। फिर उसके बाद प्रिवेंशन ऑफ एच आई वी में जो है यहाँ पर फिर हम जो हमारा टॉपिक है उससे रिलेटेड हम जो है प्रिवेंशंस लिखेंगे। अगर हम Prevention On HIV के ऊपर जो है लेसन प्लान लिख रहे हैं Health Education, तो पहले जो हमने दिया वो डिटेल थी कि जो डिसीज़ है वो किन कारणों से होती है, क्या होती है, डिसीज़ का एक्सप्लेनेशन दिया, कारण बताए, उसके सिम्टम्स लिखे, देन फिर हम यहाँ पर लास्ट में जो है प्रिवेंशन बताएंगे। तो प्रिवेंशन, जो जो प्रिवेंशंस हैं एच आई वी से प्रिवेंट करने के लिए क्या क्या प्रिवेंशन जो है यूज़ किए जाते हैं वो सारे प्रिवेंशंस लिख देंगे। लास्ट में समरी आ जाएगी। समरी में जो है छोटा सा डिस्क्रिप्शन टाइप रहेगा एच आई वी से रिलेटेड। इसी तरीके से कंक्लूशन ऐड कर देंगे। कंक्लूशन में भी जो है जो लास्ट में क्या कंक्लूशन निकल के आया है वो लिख वही एच आई वी से रिलेटेड लिख देना है। देन बिब्लियोग्राफी में जो है फिर हम बिब्लियोग्राफी में राइटर्स के नेम के अकॉर्डिंग बिब्लियोग्राफी में हम वो सभी बुक के रेफरेंस ऐड करते हैं जिन बुक से हमने जो कंटेंट है वो लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बुक में जो राइटर का नेम है, कौन सी बुक से आपने लिया है, क्या पब्लिशर थे एंड पेज नंबर, ये सारी चीज़ें मेंशन करके बिब्लियोग्राफी ऐड करनी रहती है। तो आज के वीडियो में हमने health education prevention on HIV के ऊपर डिस्कस किया है। यदि आप और वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। Thank you.